Hello all and welcome to Recognition IAS. इस सेशन में हम लोग बुद्धा के वेरियस मुद्रास के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। दस मुद्रा दी गई हैं और दसों के अपने अपने एक सिग्निफिकेंस हैं। इनके क्या सिग्निफिकेंस हैं और कैसे इन्हें याद रखना है, सारा कुछ देखेंगे हम लोग इस सेशन में। तो फटाफट स्टार्ट करते हैं। Let us start, let us complete and let us crack. Art and culture की Prelims cum main series start हो चुकी है और अगर आपको आर्ट एंड कल्चर में प्रॉब्लम हो रही है या फिर आप आर्ट एंड कल्चर को एक होलिस्टिक मैनर में प्रिपेयर करना चाहते हैं तो आप इस सीरीज़ को सब्सक्राइब कर सकते हैं। For more details you can send email on recognitionias@gmail.com। Buddha की वेरियस मुद्रास के बारे में बात करें तो वी हैव टोटल, हमारे पास दस मुद्रा होती हैं बुद्धा की और ये दसों मुद्रा हाथ के जेस्चर से, हाथ के पोजीशन से, अलग-अलग पोजीशन के थ्रू बताया गया है कि इसका आखिर में मतलब क्या है और बुद्धा के लाइफ में इस चीज का क्या मतलब था। तो एक इमेज के माध्यम से, एक मुद्रा के माध्यम से बुद्धा की जो भी टीचिंग्स थी, जो भी वो सिखाना चाहते थे, जो भी उनके उपदेश थे, उसको दिखाने की कोशिश की गई है। जो बहुत सारी मुद्राज यहाँ पर हैं उसमें से जो दस मुद्रा है वो धर्मचक्र मुद्रा, ध्यान मुद्रा, भूमि स्पर्श मुद्रा, वरद मुद्रा, कर्ण मुद्रा, वज्र मुद्रा, वितर्क मुद्रा, अभय मुद्रा, उत्तर बोधिनी मुद्रा और अंजलि मुद्रा है। तो ये दस मुद्रा हमारे पास आती हैं। एग्जाम में डायरेक्टली आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। वन बाय वन करके डिस्कस करते हैं दसों मुद्रा के बारे में। सबसे पहली आती है मुद्रा धर्म चक्र मुद्रा। अगर यहाँ पर आप हाथ की अगर पोजीशन देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि एक हाथ से दूसरे हाथ के दूसरे हाथ को चक्र बना करके पहले हाथ से उसे जोड़ने की कोशिश की गई है। ये धर्म चक्र मुद्रा है। यहाँ पर बेसिकली जो बताया गया है वो धर्म चक्र को संबोधित करने की कोशिश की गई है कि पहला उपदेश जो इन्होंने सारनाथ में दिया था, मृगवाटिका में दिया था, उसी को इस मुद्रा के थ्रू, इस मुद्रा के पोजीशन के थ्रू दिखाने की कोशिश की गई है। इसे teaching of the wheel of Dhamma के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि जो भी धर्म की उपदेश ये बेसिकली दे रहे हैं उनके बारे में बताया जाता है इस मुद्रा के माध्यम से। ये परफॉर्म की जाती है। यहाँ पर जो हाथ रहता है वो चेस्ट के सामने रहता है और लेफ्ट को इनवर्ट बना करके राइट से कवर कर दिया जाता है। तो हाथ की पोजीशन आप फिगर में देख करके समझ सकते हैं। दूसरी मुद्रा आती है ध्यान मुद्रा। ध्यान मुद्रा का मतलब सिर्फ होता है मेडिटेशन करना। तो ये जो चिंतन की जाती है उसे ही ध्यान मुद्रा बोला जाता है।
यहाँ पर अगर हाथ की पोजीशन देखेंगे तो कई तरीके से हो सकती है, लेकिन दोनों ही हाथ एक दूसरे के ऊपर रखे रहेंगे और फिर चिंतन की एक पोजीशन को दिखाया जाएगा। हाथ के पोजीशन को आप देख सकते हैं, कभी एक दूसरे के लैप में रखा गया है और अंगूठे को जोड़ लिया गया है, कभी केवल और केवल एक दूसरे के ऊपर रख करके लैप में रखा गया है, तो अलग-अलग पोजीशन के थ्रू रखा गया है। इसे समाधि मुद्रा या फिर योग मुद्रा के नाम से भी जाना जाता है। इसकी पोजीशन हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर लिए हैं और फिगर में आप देख करके समझ भी सकते हैं। ये बुद्धा के शाक्य मुनि, ध्यानी बुद्धा, अमिताभ और मेडिसिन बुद्धा इस आ, कह लीजिए कि इनके लाइफ को दिखाता है। तो this is main characteristics of this mudra. Next मुद्रा आती है भूमि स्पर्श मुद्रा। भूमि स्पर्श का मुद्रा का यहाँ पर जो अगर आप पोजीशन देखेंगे तो पहले बुद्धा की फोटो को देखिए, वहां पर आपको दिखेगा कि एक हाथ जो लेफ्ट वाला हाथ है वो इनके लैप पे है, इनके गोद में है, और जो दूसरा हाथ है बेसिकली वो भूमि को स्पर्श कर रहा है। अब यहाँ पर हाथों की पोजीशन देखिए जो लेफ्ट साइड में फिगर में बनाया गया है, एक हाथ आपको एक गोद में रखा हुआ है और दूसरा हाथ भूमि को स्पर्श करते हुए उंगलियों की पोजीशन आप देख सकते हैं। इस भूमि स्पर्श के माध्यम से पृथ्वी को साक्षी मान करके इन्होंने उपदेश दिया था। तो ये भूमि स्पर्श मुद्रा का मतलब हो जाता है कि जहां पर ये पृथ्वी को टच कर रहे हैं और पृथ्वी को अपने अवेकनिंग का, अपने ज्ञान प्राप्त करने का एक आ, साक्षी माना है। परफॉर्म करने के लिए किस तरीके से परफॉर्म होता है उसकी पोजीशन ऑलरेडी आप देख लिए हैं। नेक्स्ट मुद्रा आती है वरद मुद्रा। वरद मुद्रा जो पोजीशन होती है ये आप भूमि स्पर्श के तरीके से ही समझ सकते हैं कि एक हाथ अगेन अपनी गोद में है और दूसरी हाथ उल्टा कर दिया गया है, भूमि स्पर्श को उल्टा कर दिया गया है। साथ ही साथ में उंगलियों की पोजीशन आप देख सकते हैं जो फोटो में बनी हुई है। ये एक वेलकम चैरिटी गिविंग या फिर कंपैशन को दिखाता है, आपसी सौहार्द को दिखाता है। ये परफॉर्म की जाती है with the help of both the hand. एक जो है गोद में रहती है और दूसरी आप देख सकते हैं कि किस तरीके से इसकी पोजीशन बनाई गई है। नेक्स्ट मुद्रा आती है कर्ण मुद्रा। कर्ण मुद्रा में अगर आप उंगलियों की पोजीशन देखेंगे तो राइट हैंड में आपको जो पोजीशन बनेगी वो कैरम खेलने वाली है। तो कैरम में आप लोगों ने देखा होगा कि उंगलियों को पोजीशन को इस तरीके से बनाया जाता है कि आप जो स्ट्राइकर रहता है उसको आप मार सकते हैं। तो यहाँ पर भी स्ट्राइकर को ही मारने वाली पोजीशन बनाई गई है, लेकिन यहाँ पर स्ट्राइकर से मारा किसको जा रहा है? यहाँ पर मारा जा रहा है जो भी एविल्स हैं, जो भी पाप हैं, जो भी बुरे काम हैं, उनको यहाँ पर इस स्ट्राइकर के पोजीशन से मारा गया है। तो इसे अपने शरीर के अंदर या अपने आसपास के वातावरण के अंदर में जो भी बुरी घटनाएं हैं या एविल्स हैं उसे हटाने की, उसे दूर करने की कोशिश की गई है इसके थ्रू। तो यहाँ पर जो भी निगेटिव थॉट है या फिर जो भी सिकनेस है उसे दूर करने की कोशिश इस कर्ण मुद्रा के थ्रू की जाती है। नेक्स्ट मुद्रा आती है वज्र मुद्रा। इस वज्र मुद्रा में अगर आप देखेंगे तो एक हाथ की जो इंडेक्स फिंगर है उसे दूसरे हाथ से छिपाया गया, उसको चारों ओर से दबा दिया गया है। ये बेसिकली दिखाता है हमारे जो पंच महाभूत चीज़ें होती हैं, जो पांच हमारी एलिमेंट्स है उसके बारे में। वो पांचों एलिमेंट जैसे कि एयर, हवा, पानी, आग और पृथ्वी और फिर मेटल। तो इसको ये बेसिकली दिखाने की कोशिश की गई है। परफॉर्म करने के लिए आप देख सकते हैं उंगलियों की पोजीशन किस तरीके से है, फिगर से आपको अच्छे से समझ में आ जा रहा होगा। नेक्स्ट मुद्रा आती है वितर्क मुद्रा। हिंदी में आप लोगों ने पढ़ा होगा तर्क वितर्क करना। तर्क वितर्क का मतलब क्या होता है? डिस्कशन, डिबेट, इसे ही तर्क वितर्क बोला जाता है हिंदी में। यानी कि यहां पर बुद्धा जो भी उपदेश दे रहे हैं या जो भी अपना शिक्षा दे रहे हैं उसी के माध्यम से तर्क वितर्क करने की कोशिश कर रहे हैं। यहां पर अगर आप उंगलियों की पोजीशन देखेंगे तो आपको एक हाथ तो गोद में दिखेगा और दूसरा हाथ एक अभय मुद्रा के जैसे ही है, लेकिन यहां पर इंडेक्स फिंगर को अंगूठे से टच किया गया है और अपने चेस्ट के पास में रखा गया है। इसे ही तर्क वितर्क मुद्रा या फिर वितर्क मुद्रा आप कह सकते हैं। इसके बारे में अगर आप देखेंगे तो it actually signifies the discussion and transmission of teaching, जैसा कि अभी हम लोगों ने डिस्कस किया। और जो पोजीशन है वो अभय मुद्रा के जैसे ही होती है वरद मुद्रा की, बस यहाँ पर जो इंडेक्स फिंगर है उसको उंगली अंगूठे से टच किया जाता है। नेक्स्ट मुद्रा आती है अभय मुद्रा। अभय का मतलब क्या होता है? जिसको भय ना लगे, अभय। अभय का मतलब यही होता है जब आप किसी चीज से डरे नहीं, और डरेंगे कब नहीं? जब उस आपको अच्छी खासी नॉलेज पता हो जाएगी। तो जब आपके पास नॉलेज रहती है तो आप उसके इनर साइंस को जानते हैं, और जब आप इनर साइंस को जानेंगे तो फिर उसके अंदर की जो भी रूढ़िवादिता है, जो भी ऑर्थोडॉक्सिटी है, उसको आप दूर कर देंगे और इस तरीके से आप एक अभय मुद्रा में आ जाएंगे। उंगलियों की पोजीशन अगर आप देखेंगे तो अगेन एक हाथ गोद में है और दूसरा हाथ सामने है। एक तरीके से आप देख सकते हैं कि आशीर्वाद देने वाली मुद्रा बनाई गई है। तो ये है अभय मुद्रा, जहां पर बुद्धा जब ज्ञान अर्जित कर लिए थे, जब इन्हें ज्ञान हो गया था, उसके बाद ये अभय पोजीशन में आ गए थे। तो ये एक ब्लेसिंग का ही माध्यम बनता है, जहां पर protection, peace, benevolence and dispelling of fear, यानी कि भय को दूर करने की पोजीशन बताई गई है। इनकी पोजीशन को आप देख सकते हैं। ये बुद्धा शाक्य मुनि या ज्ञानी मुनि या अमोघ सिद्धि के नाम से भी जाना जाता है। तो ये जो बाद में नाम दिए गए हैं इनको जरूर से याद रखिएगा।
नेक्स्ट आती है मुद्रा हमारी उत्तर बोधनी मुद्रा। अगर उत्तर बोधनी मुद्रा देखेंगे आप तो आपको दिखेगा कि यहाँ पर दोनों उंगलियों को जोड़ करके गन जैसी पोजीशन बनाई गई है। तो जो बंदूक वाली पोजीशन होती है वही है। इसका मतलब होता है अहम ब्रह्मस्मि। अहम ब्रह्मस्मि का मतलब यही है कि मुझे सब कुछ पता है और अब मैं ही ब्रह्म हूं। बेसिकली यहाँ पर असत्य की सत्य, सत्य किस तरीके से आप अपने अंदर में लेते आए हैं उसी को यहाँ पर डिपिक्ट करने की, दिखाने की कोशिश की गई है। तो यहाँ पर जो एनलाइटनमेंट है, सुप्रीम एनलाइटनमेंट है, वो इस डिवाइन यूनिवर्सल एनर्जी के थ्रू दिखाया गया है। ये कैसे परफॉर्म की जाती है आप पोजीशन देख सकते हैं उंगलियों की। लास्ट मुद्रा आती है अंजलि मुद्रा। अंजलि मुद्रा देखिए, दोनों हाथों को जो नमस्कार की एक पोजीशन होती है उस माध्यम से दिखाया गया है। एक चीज यहाँ पर नोट करने वाली है कि जो बुद्धा थे उन्होंने कभी भी इस मुद्रा के बारे में नहीं बताया था, उन्होंने हाथ जोड़ने के बारे में कभी नहीं बताया था। ये बेसिकली बाद में जो महायान सेक्ट के लोग थे, जो बोधिसत्व लोग थे, उन्होंने बेसिकली बताया था कि बोधिसत्व किस तरीके से इस अंजलि मुद्रा का प्रयोग किया करते थे। तो ये नमस्कार मुद्रा या फिर हृदय या हृदयांजलि मुद्रा भी इसे कहा जाता है, जहां पर ग्रीटिंग, प्रेयर और एडोरेशन के बारे में इसमें पता चलता है। ये बोधिसत्व को रिप्रेजेंट करता है, इसके बारे में हम लोगों ने देख लिया। So this is all about today's discussion. अगर आपको आर्ट एंड कल्चर में अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो आप कोर्स को रजिस्टर कर सकते हैं, या इसके अलावा भी दिक्कत आती है या कोई डाउट होता है then you can reach us by using these methods. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ इसी तरह के नए फैक्ट के साथ। Till then good bye and thank you so much.